बहराईच में आदमखोर भेडियों के आतंग को खत्म करने के लिए नया प्लान और नई टीम तैयार की गई है CM के निर्देश पर बहराईच पहुंचे वनमंत्री ने तमाम विभावों के अधिकारियों के साथ समिक्षा बैठा की है अब तक हुए आक्शन के रिपोर्ट अधिकारियों ने वनमंत्री के सामने रखी जिसके बाद नई टीम बनाने का एलान हुआ है नई टीम के साथ अब आदमखोर के अंत की कारवाई की जा रही है देखे रिपोर्ट अठारे ट्रेंड शूटर्स पंद्रह स्पेशल्टी तीन सेक्टर देड़ सो लोगों का मैन पावर पकड़े जाए तो ठीक नहीं तो एंकाउंटर आदमखोर पर प्रहार फाइनल प्लान तया अब आदमखोर भेडियों का अंतनिश्चित बहराईच के महसी इलाके में भेडियों के आदं कावन्त तय हो चुगा है भेडियों को गोली माडने के आदेश के बाद अब 18 ट्रेंड शूटर्स को इलाके में लगाया गया है आदेश साफ है पकड़े गए तो ठीक नहीं तो एंकाउंटर क्योंकि प्राथमिक्ता लोगों की जान बचाने की है करिब 10 दिनों से चल रहे ऑपरेशन भेडिया में चार आदम खोर तो पकड़े गए लेकिन दो भेडियों ने वन विभाग पुलिस और 20 टीमों के पसीने चुड़ा दिया बार बार बीच में हमले भी हुए और प्रशासन की तयारी धरी की धरी रह गए अब सीम योगी के सक्त नर्देश के बीच जब वन मंत्री बहराइच पहुचे तो भेडियों को पकड़ने के लिए नया एक्शन प्लान तयार किया गया जिसके तहर भेडियों को मारने के लिए 18 ट्रेंड शूटर्स पैनाद किये गया है पकड में ना आने पर भेडियों को मारने के आदेश दिये गया है भेडियों को पकड़ने के लिए 15 नई टीमों का गठन किया गया है बेडिये को पकड़ने के लिए टीम को साथ से दस दिन का समय दिया गया है डीम अस्तर पर रोजाना इसकी रिपोर्टिंग होगी पुलिस और फॉरेस्ट विभाग को अलर्ट पर रखा गया है अलग-अलग विभागों के नोडल बनाये गये है अपरेशन के लिए अधिकारियों के जिम्मेदारी तैह हुचकी है और साफ कर दिया गया है लापरवाही कतई परदाश तो नहीं होगी डीम अस्तर पर डेली रिपोर्टिंग होगी पुलिस विभाग, जो है मारा फॉरेस्ट विभाग है यह दोनों और हमारे जो और भी प्रसासनिक विएस्था वो तीनों बिजली विभाग है, प्रसास्थ विभाग है यह सारे विभाग एलर्ट होंगे और उनके नोडल बना दिये गए वो जब तक भेडिया पकड़ने लिए जाते हैं और यहां का सब सिस्टम नहीं हो जाता तो वो सब के नोडल बिभाग बना दिये गए उनका अधिकारी नुक कर दिये गए उनको जिम्मेदार दिये गए कि कुछ ऐसा होता तो लापरवाही किसी भी तरक है हमको लगता है कि एक हपते से दस दिन लगता है उसका तुकी पांचे दिन सर्च करने में लग जाता उसका व्यवहार जानने में हपते दिन लग जाता है उस व्यवहार के हिसाब से उसके पकड़ने की व्यवस्ता होता भेडियों को पकड़ने के लिए एधिकारीों की जिम्मेदारी तै हो चुकी है साथ से दस दिन का समय भी तैकर दिया गया है तो लोगों को भी जिम्मेदार रहने को कहा गया है वन मंत्री ने साफ किया कि लोग खुद भी पहरेदारी करें खुले में घर में न सोएं जिन लोगों के घर में दरबाजे नहीं हैं उनके रहने के लिए दूसरी जगह पर सरकार ने विवस्ता की है। भेडियों को पकड़ने के लिए नई टीम अपने काम में जुट गई है। उमीद है अब भेडिये जल्द पकड़े जाएंगे और पचास से जादा गाउं में कई दिनों से चली आ रही आदम खोर की दह्शत से लोगों को निजात मिल जाएगी। इन वरिष्ट अधिकारियों के नित्वत्त में ये सर्च और रेस्क्यू आपरेशन चलाया जाएगा और कोसिस ये की जाएगी कि जल्द से जल्द इन आदम खोर भेडियों को पकड़ा जाए। जबकि दूसरी और जब तक भेडिये पकड़े नहीं जाएंगे तब तक आम लोगों को बचाने के लिए भी लगातार लोगों को जागरुक करने और जिनके घरों में दरवाजे नहीं हैं जिनके पास रहने का सुरच्छत अस्थान नहीं हैं उनको अस्थानी स्कूलो या क किसी सुरच्छत अस्थान पर भी पहुचाने के दिसा निर्देश दिये गए हैं इस दौरान इस बैठक में जो सूटर्स हैं उनकी संख्या भी 9-18 किये जाने की निर्देश दिये गए हैं और पुलिस को भी लगातार पैट्रोलिंग कर घरों से बाहर सोने वाले लोगों क को सुरच्छत अस्थान पर पहुचाने के लिए भी निर्देश दिये गए हैं तो कुल मिलाकर सरकार ने ये साफ कर दिया है कि सबसे पहली प्रात्मिक्ता मायराईच के महसी लाके के लोगों को आदम खुर भेडियों से उनकी जान बचाना है और साथ ही साथ इन आदम भी नहीं जाएगा इन्हें गोली मार दी जाएगी कैमरेमेन रभी गुप्ता के साथ राजीव प्रताप सिंग निव जैटीन बहराईज तो भेडियों को मारने के लिए शूटर्स तैनाद किये गए हैं पहले नो शूटर्स थे अब संख्या बढ़कर अठारा कर दी गई ह खास बात यह है कि सभी शूटर्स वेल ट्रेन बुलाए गए हैं भेडियों को पकड़ने के लिए 15 नई टीमों का गठन किया गया है नई टीम में एक्सपर्स लोगों को शामिल किया गया है जिसमें 1.500 अधिकारी करमचारी शामिल है आपको यह जानकारी देते हैं कि भेड हैं जिसमें 10-10 सदस से शामिल किये गए हैं इसके साथ ही जोन से भी तलाशी की जा रही है फिर आया आदम हो कैमरे में दो से ज्यादा नर्भक्षी फिर जुंड में निकला लंगडा सरदार फिर एक्टिव हुआ भेड़िया गैंग जाल ट्रोन पहरेदारी भेड़िये सब पर भारी विछे रह गए जाल भेड़िये ने बदली चाल आदम खोर अभी जिन्दा है आदम खोर अभी जिन्दा है बहराईच के 50 गाउं में आदम खोर भेड़ियों का खौब बरकरार है सिकंदर पुर गाउं में एक रात पहले एक नहीं दो नहीं पूरे तीन भेड़ियों के देखे जाने का दावा किया गया है जिनकी एक्स्क्लोसिब तस्वीर आप देख रहे हैं वही अब गाउं वालों का दावा है कि फरार चल रहे भेड़ियों की संक्या दो से ज़्यादा है गाउं वालों ने न्यूस येटीन से बादचीत में ये दावा किया कि भेडियों के जुंड में अभी कई और भेडिये हैं जो गाउं में लोगों पर हमला कर रहे हैं एक लंगडे भेडिये के साथ उसके कई दूसरे साथियों को भी देखने का दावा गाउंवालों नी किया है गाउवालों का दावा है कि भेडियों का मुवमेंट बार बार देखने को मिला है प्रशासन की पेट्रोलिंग और ड्रोन सर्विलांस के बावजूद भेडियों के मुवमेंट को रोकने में नाकामी मिली है भेडियों के आतंग के चलते लोगों की रातों की नीन धराम है घागरा नदी के किनारे महसी तहसील के पूरा प्रसाद गाउं इलाके में एक बार फिर से भेडिया देखे जाने का दावा किया गया है जिसका वीडियो वाइरल होने के बाद वन्विभाग की टीम भेडियों को पकड़ने की कोशिश कर रही है अब आपको भेडिये की दो तस्वीरें दिखाते हैं पहली तस्वीर सिकंदरपुर गाउं की है जबकि दूसरी तस्वीर महसी तहसील के पूरा प्रसाद गाउं की है इन्ही दोनों गाउं में भेडियों को देखने का दावा किया गया है इससे पहले गरेठी गाउं के गन्ने के खेत में भेडिया दिखा था उसके बाद वन विभाग की टीम ने सर्च ओपरेशन चलाया कई घंटे तक सर्च ओपरेशन में भेडिया नहीं मिला ये का आतंग बना हुआ है और ऐसे में वन विभाग के अधिकारी भी युद्सतर पर जुटे हैं आज वन मंत्री जहां एक और स्टाफ को दिशा निर्देश देंगे अधिकारियों को तो वहीं आप देख सकते हैं वन विभाग के अधिकारी यहां सक्त मौजूद हैं और इस इंक के खेत में यानि गन्ने के खेत पर करें और चाहे इनकी पूरी टीम लगी है तो देख सकते हैं कुछ लाठी कुछ डंडे लेके और यहां तक की उत्तर प्रदेश फोरेस्ट फुलिस के जो कॉंस्टेबल्स हैं यहां इनकी सर मौजूद है पच्चिन देख रहे हैं हम लोग अच्छा बेड़े की पूरा खेत देख रहे हैं अंदर तक जाएंगे जाता संक लेगेगी कि यहां इदर हो सकता है इदर बैठा होगा तो देख मुझी को देख रहे हैं कोई पच्चिन दिखा सर अभी अभी ने दिखा लिया तो कितनी आपके साथ तमाम लोग हैं देख रहे हैं अब लोग देख सकते हैं कि यहां मौजूद है फॉरस की जहां तक कैमरे के नज़र जा रही है पूरे हाथ में डंडे लेकर पूरी टीम और निउस एटिंग की टीम भी सक्ट राउंड जीरो पर है क्योंकि अधिकारी उन्हें न जहां तक इस पूरे एरिया की बात की जा रहे हैं यहां इस वक्त फॉरस विवाग की टीम मौजूद है अब जब इनका यह सर्च ऑपरेशन समाप्त होगा तब जाके पता चलेगा क्या यहां बेडिया के पच्चिन मिले या नहीं सिकंदरपुर गाउ में भेडिये से बचने के लिए लोग लाठी टॉर्च के साथ रात रात भर पहरेदारी कर रहे हैं गाउ में देसी जुगार से बंदूक बना कर उसमें भारूत भर कर धमा का क्या जा रहा है ताकि आदम खोर भेडिया गाउ के आसपास भी ना भटक सक तो वही ग्राम प्रधान गाडी में लाउड स्पीकर लगा कर गाउवालों को सतर कर रहने और घर का दर्वाजा बंद रखने की अपील कर रहे हैं बहराईच में प्रशासन की तमाम कोशिशों के बाद भी आदम खोर भेडिये पकड में नहीं आ रहे हैं ऐसे में यूपी स तरकार की और से भेडियों के अनकाउंटर का आदेश जारी कर दिया गया है बहराईच में आदम खोर भेडिये की दहशत कायम है लेकिन राहत की बात ये है कि दो दिनों में भेडिये ने किसी को अपना शिकार नहीं बनाया है भेडिये के आतंग को लेकर शासन प्रशासन भी लगातार बैठक कर रहा है भेडिये की दहशत से किसान खेतों पर जाने से कतरा रहे थे लेकिन दो दिनों में भेडिये की किसी प्रकार की कोई हल चल और घटना नहीं होने से ग्रामीन और किसान अब खेतों पर दिख रहे हैं पिछले गेड़ मेने से भेड़िये की दैशत से ग्रामीन परेशान थे और वहीं अपने खेतों पर नहीं जा रहे थे देखे फसले पूरी खड़ी हैं अगर धान की बात की जाए तो यह धान है हम भी यहां मौजूद हैं और ऐसे में अपने केमरामेन गोपी से कौँगा उस